हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज का मौसम बहुत है ख़राब, देख सकते हैं बारिश भी हो रही है, हवा भी चल रही है। और मैं रोहित और भैजी निकल पड़े हैं जिम के लिए। फिर भी भैया जिम तो जाना ही है। सैटरडे संडे हम छुट्टी कर लेते हैं तो बाकी हम कोशिश करते हैं कि वीकडे में छुट्टी ना ही करें। आजकल हमें वैसे आइलैंड पे देसी काफ़ी दिखने लगे हैं, जो कि वैसे अच्छी भी बात है और थोड़ी बुरी भी बात है, क्योंकि मैं ना last year last to last year गया था सेंट्रल लंदन, और वहाँ की हालत देख के ना, जो देसियों ने जो हालत की है ना, अब देसी मतलब सिर्फ इंडियन नहीं होते, सिर्फ मतलब देसी इंडियन, बांग्लादेशी, पाकिस्तानी, ये सब देसी ही होते हैं, मगर इनकी हरकतें सबकी हमारी सेम ही होती है। क्योंकि उन्होंने जब पिछले साल ऐसा मतलब मैं, मेरे को यकीन नहीं हुआ कि मैं ऐसे इस टाइम पे बाहर देश में हूँ, मतलब एक ऐसी लंदन जैसी जगह पे हूँ। ऐसा थूक थूक के उसमें ना गुटखा वुटखा खा के उन्होंने ऐसे थूक के पूरा एकदम इतना गंद मचाया हुआ था ना। वही है ना, जैसे कि अब एक बार गंद मच जाता है तो फिर लोग और गंद मचाने लग जाते हैं, और हमारी तो हम तो आदत से मजबूर है भैया, हम तो ठीक सुधरते नहीं हैं। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि इसीलिए शायद लोग अंग्रेज़ वंग्रेज़ इतना रेसिज्म करते हैं हमारे लिए, कि हम आते हैं यहाँ पे और ऐसे गंद मचा देते हैं ज़्यादातर। मतलब अब तो ऐसे ही करते हैं, पहले के ज़माने तो चले गए शायद। और रोहित को मिल गए आज केले, बोट आ गई है तो हमने बोला ले ले बेटा, उसे दबा के जितने मर्जी केले ले ले। और ये ग्रीन वाले भी बोला लेने के लिए वैसे तो इसको, क्योंकि ये पकते रहेंगे, मगर इसने लिए नहीं, पर इसने फिर भी काफ़ी केले लिए और काफ़ी सस्ते मिल रहे थे आज इसको। वैसे फिफ्टी एट रुपीज़ में, मतलब फिफ्टी एट पेंस में मिल गए सा, काफ़ी सारे ये सारे जितने उठाए इसने। और ये लहरें देख के आपको पता ही चल गया होगा कि भैया आज का भी मौसम थोड़ा ऐसे ही रहने वाला है। तो ये लहरें चलती हैं तो भैया बोट्स नहीं नहीं चलती है, पता नहीं कल कैसे आ गई बोट यार। पर वैसे जनरली अभी थोड़ी सी मतलब बड़ी बोट है तो शायद झेल जाती है छोटी मोटी लहरें, बट वैसे नहीं झेल पाती। और काम पे पहुंचते ही जयवीर शेफ़ ने पराठे बना के तैयार रखे हैं, आलू और कुछ वेजीज डाली हुई है उसमें, बीन्स वीन्स। और ये आया है जयवीर शेफ़ का दोस्त <laughs> मतलब सर्विस में काम करता है। और क्योंकि आज दिवाकर आया हुआ है तो फिर वही है, काम ख़त्म करके पूल तो खेलना ही है, क्योंकि अब अब सिर्फ दिवाकर आता तभी खेलते हैं हम पूल, वैसे तो हम टाइम नहीं लगता और वैसे भी खेलते नहीं, अब मन नहीं करता अकेले तो। ऐसे हम लोगों का ये आता जब ही खेलते हैं हम। अब भेजी लग रहे हैं अपने फोल्ड फाइव में, नया लेके आए इंडिया से। और जब तक जयवीर शेफ ने लंच बना के कर दिया तैयार, आज उनका फेवरेट, क्योंकि दिवाकर ने बोला तो दाल पालक, दाल पालक खा रहे हैं साथ में ऐसे ही एक चिकन विंग छोटा सा, थोड़ा सा ऐसे प्रोटीन के लिए। और आज दिवाकर ने मेरे को घर जल्दी छोड़ दिया, क्योंकि आज ज़्यादा काम नहीं था, तो उसने बोला चल मैं तेरे को छोड़ देता हूँ घर। और आप देख सकते हैं कि आसमान कितना सुंदर हो रहा है, बड़ा मज़ा आता है ऐसे आसमान देखने में, जैसे कि मैंने बताया है ज़्यादातर वीडियो में, मगर ऐसा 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 आसमान देखना ना, नीला आसमान, बड़ा मज़ा आता है। चलो मिलते हैं next time, thank you so much, bye bye.